प्रदेश में कोरोना के लोकडाउन में अनलोक वन जारी है दूसरी और मेरीज गारडन एसोशेशन ओफ राजस्तान ने सरकार से विभिन शुल्क और टैक्स माफ करने की मांग की है एसोशेशन महामंतरी भवानी शंकर माली ने कहा कि जैपूर में धाई महिने से व्यवसाइट ठप है फिर भी सरकार लाइसेंस सफाई और फायर एनोसे शुल्क के साथ यूडी टैक्स वसूल कर रही है तो दूसरी और जमीन मालिक मेरिज गार्डन संचालकों से किराया वसूलने का दबाव बना रहे हैं ऐसे मेरिज गार्डन संचालक कोई शुल्क टैक्स या किराया देने की स्थिति में नहीं है और कहा कि मांगे नहीं माने जाने पर मजबूरन आंदोलन किया जाएगा हम राज्य सरकार से मांग करते हैं कि हमारे राजस्तान प्रदेश के सभी मेरिज गारडन संचालक इमानदारी से आपका टेक्स चुका रहे हर साल और हम तो ऐसे हैं कि आगे बढ़के एकल खिड़की के तैथ कैम्प लगाकर एक दिन के अंदर जैपुर में तो हम एक दिन में सारा पेसा चुकाते हैं आज हमारी विपरीत परिस्तितियों में हम आशा करते हैं सरकार से और मानने मुख्यमंत्रिय अशोक गैलोजी से कि बहुत समय दिन सील व्यक्ति कहलाते हैं आप हमारे